स्वारगाट में एटक से संबंदित मिटे मिल बरकर यूनिन की ब्लोक्स तरी बैटक यूनिन की जिला अध्यक्ष कमलेज ठाकुर की अध्यक्षता में हुई बैटक में एटक के राजिया उपादिक्ष लेकराम भर्मन बिशेश रूप से उपस्ते रहे इस बैटक में मिटे मील बर्करों की विविन्स मस्याँ पर बिस्तार से चर्चा की गई स्वारघाट में एंटक से संबंदित मिटे मील बर्कर यूनिन की ब्लोक स्थरी बैटक यूनिन की जिला अध्यक्षा कमलेश ठाकुर की अध्यक्ष्टा में हुई बैटक में एंटक के राज्य उपाध्यक्ष लेक राम बर्मा विशेश रूप से उपस्त रहे, इस बैटक में मिड़े मील बर्कर्स की, विविन्स मस्याँ पर विस्तार पूर्वक चर्चा की गई, बैटक में स्वारघट ब्लोक की, परधान नीलम कुमारी पर गीता देवी सचिप रचना देवी व सुनिता देवी कोशाध्यक्ष ममतब चंचल प्रवीन कुमारी सही तरशनों मिड़े मील बर्करों ने भाग लिया, जिला अध्यक्ष कमलेस ठाकों ने कहा कि स्कूलों में मिड़े मील बर्कर का शोशन किया जा रहा है, जबसे सरकार ने स्कूलों म जबकि इसके बदले उन्हें कुछ नहीं दिया जा रहा, वहीं प्री नर्सरी कक्षाओं के बच्चों को दपहर के बोजन के लिए भी किसी तरह के बजट का प्रवन्द नहीं किया है, और अन्य बच्चों के हिस्से से प्री नर्सरी बच्चों को दपहर का खाना खिला जा कि मिड़े मील बढ़कर नर्श्री कक्षाओं के बच्चों को भोजन नहीं देंगे या शोच नहीं ले जाएंगे बलकि उनकी विभाग और सरकार से ये मांग है कि उन्हें इस अतिरिक्त काम के बतले कुछ दिया जाए इंटक के राज्य उपधेक्ष लेक राम बर्मा ने कहा कि मिड़े मील करमचारियों की उपरक्त मांगों का समर्दन करते हैं और इसके लिए इंटक यूनियन मिड़े मील करमचारियों के साथ है और उनकी मांगों और समस्याओं के निराकर्ण के लिए तियार है मैं मिद्दे मिल की जी लाध्यक्स हूँ और यहाँ ब्लोक अस्वारगाट की सारे मिद्दे मिल बर्कर जो इकट्टे होए हैं. हर एक स्कूल के बड़कर आए हुए हैं. आज यह इस मतल्द bissलं से इकट्टे हुए हैं, क्योंकि जो स्कूलों में सोषण हो रहा है, सबी बेहनों और भाईयों का यह जो नर्सरी क्लास की क्लास से बच्चे बिठाए हुए हैं इन्होंने हमारे को इतनी जिब में बारे दे रखी है कि इनको खाना खिलाने ते लेके ट्वालेट रूम तक जाने तक सारा काम जो है मिड़े मलब वरकर को दे रखा है इनों लोगो से आ रहे हैं उसी तरीक के से रखो इनको जो हमारे हिसाब से इनको खाना खिला सकें सकें और जो स्कूल में यह जो SMC किमिट्टी रखी है हम तो सरकार से हम मतलब किसी भी अदिकार से यह बोल लेंगे जाके कि सर यह जो हमारे शिर के उपर इन्होंने ऐसे डंडे लगा दि हैं यह तो ना हमें काम करने दे रहे हैं ठीक ढंग से और जब भी हम स्कूल में जाते हो और एकदम से पीछे से घूस जाते हैं फिर कहने लगते हैं कि आप ठीक निकर रहे हैं आप बच्चों को देखो आप इन छोटे-छोटे बच्चों को टौैलेट रूम में लेकर अजसे मतलब इनने कोई बात मानने से इनकार कर दी है तो हम इन बच्चों को खाना पर्तिक रहे हैं